हेलो एवरीवन, भारत की पारिस्थितिकी और वन्य जीवन, इससे संबंधित 50 क्वेश्चन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में पूछे गए भी हैं। निम्न में से किस शहर में राजस्थान का केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान स्थित है? तो केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान राजस्थान में है और राजस्थान में भी जोधपुर जिले में है। ठीक है, जोधपुर जिले में है केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान। दो हैं, काजरी और आफरी, दोनों जोधपुर में है। ठीक है, काजरी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में और जोधपुर में स्थित है ये। थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान। शंकुधारी वनों में वृक्षों की एक महत्वपूर्ण प्रजाति इनमें से कौन सी है? तुलसी, अदरक, देवदार और काला जीरा। तो इसमें से आपको पता भी लग रहा होगा देवदार के वृक्ष क्या होते हैं, शंकुधारी वृक्ष होते हैं। ठीक है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस प्रदेश में उष्ण कटिबंधीय वर्षावन मिलते हैं? रीट में पूछा गया है 2015 में। तो उष्ण कटिबंधीय वर्षावन ये मिलते हैं उत्तर पूर्वी भारत में। उत्तर पूर्वी भारत में उष्ण कटिबंधीय वर्षावन मिलते हैं। सुंदरी वृक्ष किस प्रकार के वनों में पाया जाता है? आपने सुना भी होगा, ज्वारीय वन या फिर मैंग्रोव फॉरेस्ट में सुंदरी वृक्ष पाया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दिल्ली पुलिस में पूछा गया क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है सुंदरबन डेल्टा। सुंदरबन डेल्टा बांग्लादेश में भी है और पश्चिमी बंगाल इंडिया में भी फैला हुआ है। ठीक है, तो सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। इनमें से कौन सा वृक्ष पर्णपाती वनों में नहीं पाया जाता है? साल, शीशम, सैंडलवुड या फिर रबर। तो रबर पर्णपाती वृक्षों में नहीं पाया जाता है। साल, शीशम और सैंडलवुड एक प्रकार के पर्णपाती वन हैं। निम्न के किन राज्यों, केंद्र शासित राज्यों में गरान वन नहीं है? गरान वन यानी कि एक तरीके से ज्वारीय वन ही होते हैं। तो पश्चिमी बंगाल में है सुंदरबन डेल्टा है, उड़ीसा में भी है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी है, केवल केरल में गरान वन नहीं है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत में किस प्रकार के वन ज़्यादा पाए जाते हैं? तो भारत में उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन ज़्यादा पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एसएससी में पूछा गया है। तो भारत में उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। थर्ड ऑप्शन करेक्ट। 2019 तक की स्थिति के अनुसार किस भारतीय राज्य में सबसे बड़ा वन आच्छादित क्षेत्र है? तो मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा वन आच्छादित क्षेत्र है 2019 की स्थिति के अनुसार। किसी वन के शीर्ष ऊर्ध्वाधर संस्तर या परत में क्या होते हैं? झाड़ियाँ, साग, घास या फिर वृक्ष। तो सबसे ऊर्ध्वाधर जो परत होती है उसमें वृक्ष होते हैं। सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। वनों का नाश क्या कहलाता है? तो डिफोरेस्टेशन कहते हैं वनों के नाश को। सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा।
भारत में वृक्ष आच्छादन में वृद्धि से संबंधित पहल का नाम क्या है? तो भारत में ग्रीन इंडिया मिशन के नाम से एक प्रोजेक्ट है जिसमें वृक्ष आच्छादन यानी कि एफॉरेस्टेशन किया जाता है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। प्रसिद्ध नोवेल जंगल बुक किस राष्ट्रीय उद्यान पर आधारित है? तो ये कान्हा राष्ट्रीय उद्यान पर आधारित है। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। क्या नाम है नोवेल का? जंगल बुक। अगला क्वेश्चन है, टुंडा प्रकार की वनस्पति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सबार, मॉस और काई लाइचेन यहाँ पाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। टुंडा वनस्पति में लाइकेन और मॉस पाए जाते हैं। यह समशीतोष्ण क्षेत्र में पाई जाती है। प्राकृतिक वनस्पति का विकास यहाँ सीमित है, छोटी झाड़ियाँ इस वनस्पति का एक हिस्सा हैं। तो सेकंड ऑप्शन टुंड्रा के बारे में सही नहीं है, ठीक है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में है? पूछा गया है ये काफी बार बांदीपुर, ठीक है। बांदीपुर, सिमलीपाल, भीतरकनिका, कान्हा ये पूछे जाते हैं। तो बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा अभ्रक उत्पादक राज्य है? तो आपको पता होगा राजस्थान में जो अभ्रक है वो भीलवाड़ा में निकाली जाती है। अभ्रक का प्रमुख केंद्र भीलवाड़ा है राजस्थान में। तो राजस्थान में अभ्रक निकलती है, झारखंड में निकलती है और आंध्र प्रदेश में निकलती है। केवल और केवल कर्नाटक में अभ्रक उत्पादक राज्य नहीं है। फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। मैंग्रोव वन कहाँ पाए जाते हैं? तो मैंग्रोव वन आपको पता है ज्वारीय वन होते हैं, खारे जल में पाए जाते हैं, जहाँ पर डेल्टा होता है, समुद्री जल मिलता है जहाँ पर नदी से। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा खारे जल में। सुंदरबन डेल्टा किन नदियों के किनारे पर है? तो आपको पता होगा पश्चिमी बंगाल में गंगा और ब्रह्मपुत्र के किनारे पर है सुंदरबन डेल्टा, सबसे बड़ा डेल्टा है विश्व का। वन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? देहरादून में वन अनुसंधान केंद्र स्थित है। भारतीय वन शोध परिषद एक शीर्ष संगठन है जो वनों पर शोध करता है। वन शोध संस्थान देहरादून में है। अगर आपसे पूछा जाए शुष्क वन शोध संस्थान जोधपुर में है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, आफरी और काजरी दोनों जोधपुर में है। उष्णकटिबंधीय वन शोध संस्थान जबलपुर में है। हिमालय वन शोध संस्थान शिमला में है। वन उत्पादकता संस्थान रांची और सामाजिक वानिकी संस्थान इलाहाबाद में है। इंपॉर्टेंट है ये, दोबारा रिपीट कर लो आप, याद कर लो। वन शोध संस्थान देहरादून, शुष्क वन शोध संस्थान जोधपुर, उष्णकटिबंधीय वन शोध संस्थान जबलपुर, हिमालय वन शोध संस्थान शिमला, वन उत्पादकता संस्थान रांची और सामाजिक वानिकी संस्थान इलाहाबाद में है। अगला क्वेश्चन है, भारत में भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय वन सर्वेक्षण का जो मुख्यालय है वो देहरादून में है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन केरल में पाए जाते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी नई दिल्ली, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण कोलकाता में है। देखो, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय पूछे तो कोलकाता में, और भारतीय वन सर्वेक्षण का पूछे तो देहरादून में, दोनों आपको याद रखने हैं। पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? पेंच, कान्हा, ये दोनों मध्य प्रदेश में है। पेंच महाराष्ट्र में भी आता है, पेंच महाराष्ट्र में भी आता है, लेकिन पेंच यहाँ पर क्या होगा आंसर? मध्य प्रदेश होगा। निम्न में से किस राज्य में स्थायी जंगल सर्वाधिक संख्या में है? तो मध्य प्रदेश में स्थायी जंगल सर्वाधिक संख्या में है। भारत में अगर सर्वाधिक वन पूछे जाएं तो वो भी मध्य प्रदेश में ही है। पहाड़ियों के निचली सतह और घाटियों की रेती में मिट्टी के रूप में जमा खनिज क्या कहलाते हैं? तो उन्हें प्लेसर डिपॉजिट बोला जाता है। पहाड़ियों के निचली सतह और घाटियों की रेती में मिट्टी के रूप में जमा खनिज प्लेसर डिपॉजिट कहलाते हैं। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान पश्चिमी बंगाल में है। सुंदरबन डेल्टा पश्चिमी बंगाल में है। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी दो नदियों के किनारे पर है, उन ये दोनों नदियां डेल्टा बनाती हैं। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र और गंगा के किनारे पर है पश्चिमी बंगाल में। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में कौन सा वृक्ष पाया जाता है? तून, देवदार, शीशम या फिर चंदन। तो चंदन पाया जाता है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में। निम्नलिखित में से किस प्रकार के जंगल भारत में सर्वाधिक पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती। देखो दो बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन, आ सकता है एग्जाम में कि किस प्रकार के जंगल भारत में सर्वाधिक पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती जंगल पाए जाते हैं। वन्य जीवों के कम होने का एक प्रमुख कारण क्या है? प्राकृतिक आवासों का नष्ट होना, सही बात है। नगरीकरण, ये भी सही है। तो फर्स्ट और फोर्थ यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। भारत के किस क्षेत्र में याक पशु मिलता है? याक पहाड़ी क्षेत्र में मिलता है, लद्दाख में मिलता है, फोर्थ ऑप्शन। प्रोजेक्ट टाइगर के नाम से बाघ संरक्षण कार्यक्रम इनमें से किस वर्ष आरंभ हुआ था? एक काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, एग्जाम में रिपीट होता रहता है। 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था और 1992 में प्रोजेक्ट हाथी प्रारंभ किया गया था। निम्नलिखित में से किस वर्ष में दर्रा वन्यजीव अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था? तो ये किया गया था 2013 में। दर्रा वन्यजीव अभ्यारण्य कोटा, इसको मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया 2013 में।
राजस्थान का राजकीय पशु निम्नलिखित में से कौन सा है? चिंकारा राजस्थान का राजकीय पशु है। गोणावड़ को राजस्थान का राज्य पक्षी किस वर्ष घोषित किया गया था? तो गोणावड़ को 1981 में राजकीय पक्षी घोषित किया गया था, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किस वर्ष में गंगा नदी की डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया? तो 2009 में गंगा नदी की जो डॉल्फिन है उसको भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गंगा नदी की डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव 2009 में घोषित किया गया। निम्नांकित में से भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वनावरण पाया जाता है? तो उत्तराखंड में सर्वाधिक वनावरण पाया जाता है। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। भारत में निम्नलिखित के क्षेत्रों में से किसमें वनाच्छादित क्षेत्र का प्रतिशत सर्वाधिक है? जो भी ऑप्शन दिए हुए हैं उनके पूछा है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, जम्मू कश्मीर। देखो पहले नंबर पर वन पूछे जाए तो मध्य प्रदेश में है, दूसरे नंबर पर अरुणाचल प्रदेश में है, अरुणाचल प्रदेश में। लेकिन यहाँ पर पूछा है प्रतिशत, अगर प्रतिशत वाइज पूछे तो ना मध्य प्रदेश ना अरुणाचल प्रदेश, प्रतिशत वाइज है मिजोरम। मिजोरम में सबसे ज़्यादा वन है प्रतिशत वाइज, जिसको इसका क्षेत्रफल है उसमें सबसे ज़्यादा प्रतिशत मिजोरम का है, ठीक है, वनों के मामले में। वनों के अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत भूमि किस राज्य में है? तो यह अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। शांत घाटी संबंधित है, शांत घाटी केरल से संबंधित है। देखो यहाँ पर आप, आप सोच रहे होंगे कि अभी मिजोरम बताया, अभी अरुणाचल प्रदेश कैसे बता दिया। ये जो ऑप्शन है इसमें अगर मिजोरम होता तो मिजोरम करेक्ट आंसर होता यहाँ पर, ठीक है, लेकिन अभी यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश करेक्ट होगा। शांत घाटी कहाँ पर है? शांत घाटी केरल में है। मरुद्भिद वनस्पति इनमें से किसका विशिष्ट अभिलक्षण है? तो ये कच्छ के रण में पाई जाती है, मरुस्थल में मरुद्भिद वनस्पति, और पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है। सागवान वनों के विशालतम भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो प्रायद्वीपीय भारत में सागवान वनों के विशालतम भंडार पाए जाते हैं। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। तो विश्व वन दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को, 21 मार्च को विश्व वन दिवस मनाया जाता है। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, 22 अप्रैल विश्व पृथ्वी दिवस। और विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। एक सींग वाला गैंडा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। भारत की सबसे बड़ी बाघ परियोजना है नागार्जुन सागर बाघ परियोजना। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछी जाती है। भारत की सबसे बड़ी बाघ परियोजना है नागार्जुन सागर बाघ परियोजना। तो ये क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।